Hello student, welcome to my YouTube channel AK MtCourse। आज मैं class 9th का chapter 2 polynomials उसका exercise 2.5 का question number 8 बताने जा रहा हूँ। तो question number 8 है, बोल रहा है factorise each of the following. कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं जिसको हमको Factorise करना है। चलिए ठीक है, पहला क्वेश्चन है eight A cube plus B cube plus twelve A square B plus six A B square, इसको हमको Factorise करना है। ठीक, देखिए Factorise दो प्रकार का होता है, अगर इस फॉर्म में है तो इस, इस फॉर्म में लाइए और इस फॉर्म में है तो इस फॉर्म में लाइए। ठीक, तो ये किस फॉर्म में है, इस फॉर्म में है। पहले इसको इस फॉर्म में करके उसके बाद इस फॉर्म में ला देंगे हम। देखिए कैसे करते हैं। सबसे पहले एट ए क्यूब को, एट ए क्यूब को किस फॉर्म में लिख सकते हैं, टू ए का होल क्यूब। एट किसका क्यूब होता है, टू का क्यूब होता है। सबसे पहले ये जो दिया है क्वेश्चन इसको इस फॉर्म में लाइए। ठीक, उसके बाद इस फॉर्म में लाना है। इस फॉर्म में लाने के बाद तीन फैक्टर हो जाएंगे। Factorise मतलब क्यूबिक पोलिनोमियल तो तीन ठो आएगा फैक्टर। ठीक, two A cube, B cube किसका फैक्टर है, बी क्यूब किसका क्यूब है, बी का, ओनली बी का क्यूब है। चलिए बी हुआ, मतलब जो हमारा ए था क्या मिल गया, टू ए, अब बी क्या मिल गया, ओनली बी। ठीक, प्लस थ्री ए बी। अब हमको इस पे नहीं ध्यान देना है, अब इस इक्वेशन में हमको ज़्यादा किस पे ध्यान देना है, इस इक्वेशन पर। ए मिल गया हमको, क्या मिल गया, सिर्फ टू ए, क्योंकि क्यूब है तो क्यूब इस फॉर्म में आएगा और इस फॉर्म में है, देखिए ए क्यूब है तो टू ए का क्यूब क्या हो जाएगा, एट क्यूब, बी क्यूब है तो बी का क्यूब क्या हो जाएगा, बी क्यूब। अब आइए अब इस पर ध्यान देते हैं, थ्री ए बी तो थ्री इंटू ए क्या है, टू ए, बी क्या है, बी। ठीक, ब्रैकेट में क्या है, A plus B, A plus B मतलब समझिए ए क्या है, टू ए। ठीक, अब बी क्या है, बी। बस हमने इस फॉर्म में ला दिया। अगर इस फॉर्म में कोई है चीज़, मतलब इस पोलिनोमियल कोई पोलिनोमियल है तो इसको आप इस फॉर्म में लिख सकते हैं। देखिए ये आइडेंटिटीज है, ये एक्सपेंड फॉर्म में है, इसको आप शॉर्ट शॉर्ट फॉर्म में, में लिख सकते हैं। अब इसको क्या लिख सकते हैं, ए प्लस बी का होल क्यूब। ए क्या है हमारा, टू ए, बी क्या है, ओनली बी का होल क्यूब कर लीजिए। देखिए ठीक हुआ। अब देखिए एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे टू का क्यूब है, ठीक, तो क्यूब है तो आप दो को कितने बार मल्टीप्लाई करते हैं, two into two into two लिखते हैं ना इसका फैक्टर, वैसे इसको भी लिख दीजिए। Factorise मतलब इसका फैक्टर करना है। चलिए टू ए प्लस बी एक ब्रैकेट में हुआ, ठीक, फिर दूसरे ब्रैकेट में क्या आएगा, टू ए प्लस बी, तीसरे ब्रैकेट में टू ए प्लस बी, तीन ठो हुआ, बस तीन ठो हमको करना है। वैसे अब इसको भी करना है। देखिए यहाँ ए प्लस बी का होल क्यूब रहा, हमने वैसे ही किया, तीन ठो आ गए फैक्टर, हमारा आंसर हो गया। बस धड़ाधड़ हमको ऐसे ही करते जाना है। देखिए इसमें माइनस है, इसको इस फॉर्म में लिखिए सबसे पहले, वही क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन वही है, बस साइन का डिफरेंस है।
ठीक, आइए तो एट ए क्यूब क्या लिख सकते हैं, टू ए का होल क्यूब, ठीक, माइनस देखिए बी क्यूब को बी क्यूब, ठीक, यहाँ से हमको क्या मिल गया, ए की जगह पर टू ए और बी की जगह पर ओनली बी मिल गया ना। साइन को हमको देखना है, साइन यहाँ माइनस है, साइन लगा देंगे, फिर यहाँ माइनस है, माइनस साइन लगा देंगे। Three into three into A B, A क्या है टू ए, बी क्या है बी है, हो गया। इस फॉर्म में भी लिख दिए, ब्रैकेट में लिख दीजिए ए माइनस बी, ए क्या है टू ए, बी क्या है सिर्फ बी है, बस हमने इस फॉर्म में लिख दिया। अगर हम इस फॉर्म में लिख दिए इसका एक्सपेंडेड फॉर्म में, तो इसका शॉर्ट फॉर्म में भी लिख सकते हैं हम। लिख दीजिए ए माइनस बी का होल क्यूब, ए क्या है टू ए, ठीक, अब बी क्या है सिर्फ बी, होल क्यूब कर लीजिए, ठीक, वैसे ही है। देखिए यहाँ टू क्यूब है, यहाँ ए माइनस बी का होल क्यूब है, तो इसको भी तीन फैक्टर में कर दीजिए, तो two A minus B, two A minus B, two A minus B, ठीक, बस हो गया। अब आइए वैसे ही क्वेश्चन नंबर थ्री को भी करना है। अब देखिए इसमें तो ए बी तो दिया ही नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, बी नहीं दिया है। चलिए आइए समझते हैं कै-, कैसे नहीं दिया है, क्यों नहीं दिया है। चलिए आइए, अब 27 किसका क्यूब होगा, किसी का तो किसी का क्यूब होगा, जिसका क्यूब होगा वो क्या होगा, ए होगा। 27 किसका क्यूब है, 3 का, ठीक, तो 3 का क्यूब मतलब जो ए होगा 3 होगा। चलिए माइनस 125, 5 का ए का ए, ठीक, क्यूब। अब बी के जगह पे क्या हो जाएगा फाइव ए, और ए के जगह पे 3। बस हमको तो चाहिए ए के जगह पे कुछ चाहिए, बी के जगह पे कुछ चाहिए, कुछ ना वेरिएबल या कांस्टेंट हमको चाहिए, उसके अलावा हमको कुछ नहीं चाहिए। अब इस, इस फॉर्म में लिख दीजिए थ्री इंटू, लिख दिया हमने थ्री इंटू ए, ए क्या है हमारा 3 है, ठीक, बी क्या है, बी है फाइव ए, फाइव ए, फिर एक ब्रैकेट में A minus B, A minus B, इसको नहीं ध्यान देना है। आप जो ये देख रहे होंगे, सोच रहे होंगे, ये आप जब सॉल्व करेंगे इक्वेशन ना तो यही चीज़ आएगा, सॉल्व करने के बाद यही चीज़ आना है हमको। मेन चीज़ है जो फॉर्मूला दिया है उस फॉर्मूले में रखना, उसके बाद उसका शॉर्ट फॉर्म को एक्सपेंड कर देना, मतलब एक्सपेंड मतलब इसका तीन ठो फैक्टर कर देना। चलिए ये हमने लिख दिया इसका। अब ए माइनस बी मतलब क्या हो जाएगा, three A minus five A हुआ, ठीक, मतलब हमने इस फैक्टर इस फॉर्म में कर दिया। अब इसका शॉर्ट फॉर्म में कर दीजिए ए माइनस बी का होल क्यूब, तो ए क्या है 3 है, बी क्या है फाइव ए है, होल क्यूब, तीन ठो लिख दीजिए इसको भी। चलिए तो three minus five A Three minus five a, three minus five a, बस ये आपका आंसर हो गया। ऐसे ही करना है। आइए क्वेश्चन नंबर फोर और फाइव को भी देखते हैं जो कि इसी के अंदर है। आइए क्वेश्चन नंबर फोर है ये, इसको भी इस फॉर्म में लिखिए, उसके बाद ए माइनस बी के होल क्यूब मिलाइए। माइनस का मतलब समझिए, देखिए यहाँ माइनस दिया है ना, यहाँ माइनस दिया है, माइनस का मतलब क्या हुआ, ए माइनस बी का होल क्यूब बना रहा है, यहाँ भी माइनस है तो ए माइनस बी का होल क्यूब बना रहा है, ठीक। आइए इसको भी सॉल्व करते हैं हम। तो सबसे पहले 64 किसका क्यूब है ये हमको निकालना पड़ेगा, तो 64 हमारा 4 का क्यूब है। एक किसका, एक क्यूब किसका क्यूब है, ए का, कर दीजिए होल क्यूब, माइनस ट्वेंटी सेवन थ्री अब बी का होल क्यूब हमको मिल गया। ए क्या मिल गया, फोर ए, बी क्या मिल गया, थ्री बी हो गया, मिल गया। अब नेक्स्ट देखते हैं, माइनस थ्री मल्टीप्लाई ए क्या है, फोर ए, बी क्या है, थ्री बी, ब्रैकेट में क्या लिखना है, ए माइनस बी, ए क्या है फोर ए, बी क्या है थ्री बी, हमने लिख दिया। इस फॉर्म में लिख दिए, मतलब क्या ये एक्सपेंडेड फॉर्म किसका है, ए माइनस बी का होल क्यूब का। तो आप A minus B whole cube लिख सकते हैं इसके जगह पे, लिख लीजिए four A minus three B का होल क्यूब लिख लिए। वही चीज़ है, मैंने बताया था टू का क्यूब किस किस तरह से लिखना है, two into two into two, इसको भी वैसे लिख लीजिए, four A minus three B एक ब्रैकेट में, four A minus three B दूसरे ब्रैकेट में, four A minus three B तीसरे ब्रैकेट में, आपका आंसर हो गया। चलिए वैसे भी क्वेश्चन नंबर फिफ्थ को भी करना है। अब देखिए सोच रहे होंगे यहाँ ए बी तो कुछ दिया ही नहीं है, ए बी दिया है उसको निकालना पड़ता है। देखिए कैसे, 27 किसका क्यूब होगा, थ्री का, ठीक। पी क्यूब किसका क्यूब होगा, पी का, होल क्यूब कर लीजिए, ठीक। अब देखिए एक जगह पे हमको मिल गया थ्री पी मिल गया ना, वैसे भी अब बी की जगह पे क्या मिलता है, माइनस। अब वन को तो आप वन ही लिख सकते हैं, वन का क्यूब कीजिए चाहे होल क्यूब कीजिए, उसमें कोई फर्क ही नहीं होगा। चलिए 216 किसका क्यूब है, सिक्स का होल क्यूब कर लीजिए, ठीक। मतलब ए हमको मिल गया थ्री पी, अब बी हमको मिल गया वन बाई सिक्स मिल गया ए बी। हमको पी पर ध्यान नहीं देना है, हमको ए बी पर ध्यान देना है। चलिए फिर माइनस थ्री इंटू ए क्या है, थ्री पी, बी क्या है वन बाई सिक्स, दूसरे ब्रैकेट में ए माइनस बी यानी three P minus one by six, ठीक। इसने हमने यहाँ कर दिया। फिर वही चीज़ मैंने बताया था टू का क्यूब, देखिए वही चीज़ है, ये किसी का क्यूब का एक्सपेंडेड फॉर्म हो रहा है, जैसे ए माइनस बी का होल क्यूब का ये एक्सपेंड फॉर्म है, तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ए माइनस बी के होल क्यूब के फॉर्म में। तो क्या जाएगा, three P minus one by six का whole cube. वही अब तीन टुकड़ों में कर दीजिए इसको, तो three p minus one by six, three p minus one by six, three p minus one by six, तीसरे ब्रैकेट में आपका आंसर हो गया। बस आपको ऐसे ही करना है। सबसे पहले ये देखना है कि ये माइनस है कि प्लस। आइडेंटिटीज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। आपने अगर आइडेंटिटीज नहीं पढ़ा है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में, हमारे इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर वो आइडेंटिटीज देख सकते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए यहाँ हमारा पूरा सोल्यूशन कंप्लीट हुआ है इस क्वेश्चन का। बस थैंक यू। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारा channel AK MtCourse को सब्सक्राइब कीजिए, एक लाइक कीजिए। जय हिंद, जय भारत।